जन्वरी 2020 में संदीप उर्फ काला जठेडी हरियाना की भॉण सी जेल में बंध था और उसके कदम तेजी से अंडरवर्ड की तरफ बढ़ रहे थे इसी दोरान उसके बच्पन के दोस्त ने उसकी बाचीत गैंग्स्टर लॉरेंस बिश्णोई और संपत नहरा से कराई काला जठेडी उनके काम का आजमी निकला इसलिए अगले ही महिने लॉरेंस बिश्णोई और संपत नहरा ने उसे पुलिस की गिरफ से उस वक्त छुडा लिया जब उसे फरीदाबाद कोर्ट में पेशी के लिए ले जाया जा रहा था काला जठेडी अब लॉरेंस बिश्णोई का खास बन चुका था लेकिन दिक्कत एक थी कि वो जहां भी रहता पुलिस को उसका कोई न कोई सुराग मिल ही जाता था लॉरेंस बिश्णोई इस पर माता पच्ची करी रहा था कि तभी उनके गैंग में रिवॉल्वर रानी यानि अनुराधा की एंट्री हुई दरसल गैंग्स्टर आनन्दपाल के गैंग में रह चुकी अनुराधा तेज थी पड़ी लिखी थी और फरराटिदार अंग्रेजी बोलती computer science में graduation और MBA कर चुकी अनुराधा के सामने जब काला जठेडी वारी समस्या बताई गई तो उसमें अपना दिमाग लगाते हुए जट से बता दिया कि पुलिस उसे digital तरीके से track करती है रिपोर्ट की माने तो लॉरेंस बिश्णोई और उसके साथ ही गोल्डी वरार ने अपने अब अनुराधा को ही ये टास्ट सॉप दिया कि वो काला जठेडी को सिखाए कि कैसे पुलिस की digital tracking से बचा जा सकता है अनुराधा फॉरण इस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए त्यार हो गई इसके बाद काला जठेडी और अनुराधा उत्रागंड के गड़वाल चले गया और 9 महीने तक पुलिस की नजरों से चिपे रहे यहां साथ रहते हुए दोनों करीब आया और एक दूसरे को दिल दे मैटे अरियाना की special task force के पास मौजूद जोजियर के मुताबिक इसी साल दोनों ने गुपचुप तरीके से शादी भी कर ली थी दोनों पती-पत्नी के तौर पर चार महीने तक मद्रिपरदेश के इंदौर में भी रहे हाला की काला जठेडी और अनुरादा जब उत्राखन लोट रहे थे तो पुलिस ने यूपी के सारनपुर में उने धर्द बोचा तो उसने ही इस गैंग की कमांड समादी हाला की अनुरादा इस बात से इंकार करती रही अनुरादा ने का कि आननदपाल की गयर मौजुदकी में उसकी बेटी और भाई विक्की सिंग गैंग चलाते थे बताया जाता है कि अनुरादा आनदपाल के साथ लिविन में रही और 2017 में उसका एंकाउंटर होने के बाद विक्की सिंग ने अनुरादा की बारचीत लौरेंस बिश्णोई से कराई काला जठेडी और अनुरादा की शाधी दिल्ली के द्वारगा सेक्टर 3 में के सुभाष गारडन बैंकेट हॉल में बीते मंगलवार हुई शाधी की रस्में सुभे 10 बजे से शुरू होकर 6 बजे तक चली काला जठेडी एक बार पहले पुलिस की गिरफ से भाग चुका है इसलिए पुलिस किसी तरीके का रिस्की नहीं लेना चाहती हुई बैंकेट हॉल की सेक्योरिटी में दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल और क्राइम रांच के अलावा 108 कमांडों की टीमें भी लगाई गई शाधी में क्रीबन 1500 महमान शामिल हुए जिनने पूरी पहचान के बाद ही अंदर जाने दिया गया पुलिस को ये भी आशंका थी कि काराजटेडी के दुश्मन गैंग शाधी की वीड का फायदा उठाने की फिराक में रहेंगे इसलिए कुछ पुलिस कर्मियों को बारादियों के साथ वर्दी में शामिल किया गया था A.N.P. टाइम्स की रिपोर्ट